हम हरियाणा के पूर्व वित्त मंत्री captain abhimanyu से सीधे मुखातिब हों, उनसे बातचीत करें और lockdown में देश और प्रदेश की स्थिति को समझने की कोशिश करें, उनके अनुभव को साझा करें। सबसे पहले स्वागत है captain abhimanyu जी आपका Janta TV पर।
धन्यवाद साकेत जी, नमस्कार आपको।
सर, सबसे पहले तो यही जानना चाहूंगा कि देश में जो इस वक्त स्थिति है, कोरोना की जो मामले हैं वो लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं, हरियाणा में भी पूरे देश में भी lockdown थर्ड चल रहा है। आकलन क्या है सर आपका, आगे इसको कंटिन्यू करना पड़ेगा क्योंकि सरकार, ऐसा लग रहा है कि अर्थव्यवस्था पर भी पूरी तरीके से नजर है सरकार की।
देखिए साकेत जी, ये जो कोरोना वायरस का संकट है, ये पूरा मानवता इसको झेल रही है और पूरे विश्व में संकट है। और भारत ने इस कोरोना वायरस के संकट को अभी तक निपटने में बहुत ऐतिहासिक सफलता प्राप्त की है।
जी।
और हमें इस बात का संतोष भी है कि जहां पर अमेरिका और यूरोप के बड़े-बड़े देश, इसमें इंग्लैंड हो, स्पेन हो, फ्रांस हो, तो इस महामारी की चपेट में बहुत गंभीरता से आज वो, अ, उनको सामना करना पड़ रहा है।
जी। जी।
भारत में अभी तक काफी हद तक इसका बचाव है और इसका कारण है कि हमारे राष्ट्रीय नेतृत्व ने समय रहते हुए lockdown करने के साहसिक फैसले लिए हैं। तो ऐसे में आज हम सब पूरे दुनिया में डेढ़ सौ देश इससे संक्रमित हैं और हम सब इसको समझ चुके हैं कि इस वायरस का आज जब तक कोई वैक्सीन नहीं आती, जब तक कोई इसका ट्रीटमेंट नहीं आता, ये एक एग्रेसिव वायरस है और ये बहुत ही इसके गंभीर परिणाम हो सकते हैं।
जी। जी।
और इसका केवल मात्र एक समाधान है कि इसको बढ़ने से रोकने के लिए, इसके संक्रमण को रोकने के लिए कांटेक्ट जो है वो ना हो, फिजिकल डिस्टेंसिंग और सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करना ही इसका एकमात्र उपाय है।
जी।
और जब तक कि ये वैक्सीन नहीं आती, जब तक कि इसका इलाज नहीं होता, अगर कोई ये कपोल कल्पना करता है कि हर्ड इम्यूनिटी हो जाएगी, तो वह आप साइंस और लॉजिक कम से कम आज उसकी इजाजत नहीं दे रहा है।
जी। जी।
तो हम इस संकट के साथ में इवॉल्व हो रहे हैं। संकट से निपटने के तरीकों को समय के साथ भारत के लोग आज नागरिक, हर नागरिक समझ रहा है और एक नए प्रकार के जीवन, अ, दिनचर्या, एक नए प्रकार की जीवन शैली, एक नए प्रकार का व्यवहार आज आम आदमी विकसित कर रहा है।
जी। जी।
और मैं समझता हूं कि इस lockdown ने जहां एक तरफ इस महामारी को रोकने में बहुत बड़ी भूमिका निभाई, भविष्य में भी अगर इसमें समय लगता है और इसमें लग, और कुछ, अ, इसका कोई ट्रीटमेंट नहीं आ पाता है, तो एक आम समाज में जिस प्रकार से लोगों को व्यवहार करना चाहिए, एक इस व्यवहार का एक अच्छा अभ्यास हुआ है।
जी।
हम सजग हुए हैं। अर्थव्यवस्था की जहां तक बात है, धीरे-धीरे जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज हैं, जो एसेंशियल सर्विसेज से लेकर के और इकोनॉमी को भी जो चलाए रखें, जैसे कहा गया कि जान भी चाहिए और जहान भी चाहिए, लेकिन जान है तो जहान है।
जी। जी। जी।
तो हम जान को सुरक्षित रखने की प्राथमिकता है और जहान को भी चलाए रखना वह भी जान के लिए आवश्यक है। इसीलिए उसको धीरे धीरे अनुभव के साथ में आज इकोनॉमिक एक्टिविटीज को खोल करके देखा जा रहा है।
जी।
और मैं उम्मीद करता हूं कि भारत का जो अभी तक जो ग्रोथ रेट जो कोरोना वायरस का प्रतिदिन आ रहा है, लगभग चौहत्तर हजार टेस्ट प्रतिदिन होने के बावजूद भी आज हमारी ग्यारह बारह दिन में डबल होने की ग्रोथ रेट आई है, जो अभी तक पंद्रह दिन, आज से दो दिन पहले पंद्रह दिन के अंदर डबल होने का था, पांच परसेंट की ग्रोथ रेट पर हमारे जो अफेक्टेड जो पेशेंट थे वो बढ़ रहे थे।
जी।
दो दिन में चूंकि रिपोर्टिंग ज्यादा हुई है उसके कारण से वो ग्रोथ रेट सेवन परसेंट पर आई है। तो अभी भी ग्यारह दिन बारह दिन में जो डबल होने का है ये बहुत सेफ माना जा रहा है, परंतु ये कितने दिन तक चलेगा, कब तक चलेगा, और इसमें अगर ये बढ़ता है तो क्या lockdown की आवश्यकता पड़ेगी, या अगर हम अपने व्यवहार में इतना सुधार ला चुके हैं कि हम कोरोना का बढ़ने नहीं देंगे तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज को और खोला जा सकता है, चलाया जा सकता है।
जी।
इसी तरह से हमको इस वायरस के साथ में अपने आप को सीखते हुए निपटने का अभ्यास और अनुभव करना पड़ेगा।
captain abhimanyu जी, दिल्ली के मुख्यमंत्री की तरफ आपका, उस बयान की तरफ आपका ध्यान लेकर जाना चाहूंगा जहां पर उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस का वैक्सीन अभी तक नहीं है तो हमें इसके साथ जीने की आदत डाल लेनी चाहिए। क्या केंद्र सरकार भी, चूंकि अर्थव्यवस्था एक बहुत बड़ा मसला बनता चला जा रहा है, क्या वाकई अब कोरोना के साथ जीने की आदत डाल लेनी चाहिए जब तक कि इसका वैक्सीन नहीं मिल जाता?
देखिए साकेत जी, ये तो एक स्पष्ट है, एक साइंस, साइंस की बात है कि कोरोना वायरस एक महामारी है जो पूरे दुनिया में आज फैल रही है।
जी। जी।
एग्रेसिव वायरस है, स्पर्श से बढ़ता है, कॉन्टैक्ट से बढ़ता है, और यह किसी न किसी कैरियर के माध्यम से किसी दूसरे व्यक्ति तक पहुंचता है। और इसकी कोई वैक्सीन आज के दिन उपलब्ध नहीं है।
जी।
वैक्सीन की खोज हो रही है, इसका कोई ट्रीटमेंट अभी उपलब्ध नहीं है। और ऐसे वायरस पहले भी हैं, जो इबोला वायरस है या एड्स की बीमारी है, जिनका आज तक कोई वैक्सीन नहीं मिल पाया है, परंतु इसकी एग्रेशन की जो पोटेंसी है, इंटेंसिटी है, वो ज्यादा है।
जी।
तो हमको इसलिए इसको लेकर के ज्यादा सावधानी रखनी पड़ रही है। परंतु वैक्सीन डेवलप होते होते, मास प्रोडक्शन में आते आते, पेशेंट को मिलते मिलते, ट्रीटमेंट इसका इवॉल्व होते होते समय लगने वाला है। और इतिहास में पहले भी ऐसे वायरस हुए हैं जिन्होंने लंबे काल तक वो एक्टिव रहे हैं। तो ये बात इसमें कोई दो राय नहीं है कि हमको इसके, इसको जब तक के इसका समाधान, इसका इलाज नहीं निकलता है, तब तक हमें इससे बच करके रहने की तरीके से जीने के स्वभाव में आना ही पड़ेगा।
जी।
और वही अभ्यास नरेंद्र मोदी जी ने इस देश की जनता को पिछले डेढ़ महीने में, पहले दो lockdown में, अब तीसरे lockdown में मार्गदर्शन करते हुए, सीधे नेतृत्व लेते हुए और पूरे देश को एक साथ अपने साथ जोड़ते हुए आज इस स्वभाव में, इस व्यवहार में ढालने का एक बहुत भागीरथ प्रयास किया है और पूरे देश ने भी उनका साथ दिया है। हर कोई व्यक्ति आज साथ दे रहा है और जहां जान बचाने का प्रयास है वही जहान को भी बचाने का प्रयास है, परंतु दोनों में संतुलन रख कर चलना पड़ेगा।
जी।
और मोदी जी के एक बात के लिए पूरा विश्व तारीफ कर रहा है और आने वाली पीढ़ियां इतिहास में पढ़ेंगी कि भारत में पहली बार कोई ऐसा नेतृत्व आया जिसने जान को प्राथमिकता दी, भारतीय नागरिकों की जान की कीमत को उन्होंने उसके मूल्य को समझा और उसको प्राथमिकता दे करके और जहान से ऊपर एक प्रकार से अर्थव्यवस्था से ऊपर उनको रखा। परंतु जैसे जैसे अनुभव हमारा बेहतर होता चला जाए जाएगा जा रहा है तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज को बढ़ाना भी अपेक्षित है और उनको वो भी चले इसका भी प्रयास जल्दी से जल्दी होगा, परंतु जान की कीमत पर नहीं हो सकता है।
ये एक बड़ी बात है captain abhimanyu जी, लेकिन फिर भी चूंकि आपने वित्त मंत्रालय संभाला है, आप बेहतर तरीके से समझ सकते हैं कि एक प्रदेश को चलाने के लिए, एक देश को चलाने के लिए आर्थिक दृष्टिकोण से मजबूती कितनी जरूरी है। आपका पर्सनल ओपिनियन क्या है सर, कब तक इस तरह से lockdown को देश प्रदेश हैंडल कर पाएगा?
साकेत जी, एक अपने वित्त मंत्री के अनुभव के नाते मैं आपको कहना चाहता हूं कि ये संकट केवल हरियाणा नहीं झेल रहा या हिंदुस्तान नहीं झेल रहा, ये पूरी दुनिया इस संकट से वाबस्ता है।
जी। जी। जी।
हिंदुस्तान की अपनी कुछ कमजोरियां हैं तो अपनी कुछ ताकत भी है।
जी।
और जब अगर खजाने के मुंह खोलने की आवश्यकता होगी, जिस जिस प्रकार से रिजर्व बैंक ने अभी तक कुछ प्रयास किए हैं, भारत सरकार ने भी कुछ स्टिमुलस पैकेजेस दिए हैं और एक प्रकार से मैं इनको सर्वाइवल पैकेजेस कह रहा हूं।
जी। जी।
तो अर्थव्यवस्था को चलाने के लिए स्वाभाविक तौर पर सरकार फैसले लेगी, रिजर्व बैंक फैसले लेगा, वो फैसले दुनिया के सभी देश लेंगे, दुनिया के सभी देश जब बराबर लेंगे, अमेरिका भी लेगा, जब जापान भी लेगा, जब ऑस्ट्रेलिया और यूरोप के सभी देश लेंगे, तो स्वाभाविक है कि इंटरनेशनल आपस में करेंसीज की कंपैरिजन में सबको बराबर का असर पड़ने वाला है, तो कोई भारत पर अकेले नकारात्मक असर इसका पड़ने वाला नहीं है। मैं भारत की जहां तक हमारी रिसोर्सेज की लिमिटेशन है वो सही बात है, लेकिन सरकार के पास में और रिजर्व बैंक के पास में आज वो क्षमता है, उनके पास वो भारत के संविधान के द्वारा दिए गए अधिकार हैं कि जो आवश्यक कदम उनको समय पर उठाने पड़ेंगे वह उसको उठाएंगे, इसमें मुझे कोई संदेह नहीं है। और हमारा हमारी एक बहुत बड़ी शक्ति भी है, वो है कि भारत को कृषि प्रधान देश कहा जाता है। वो इसलिए नहीं कि हम अर्थव्यवस्था में हमारा कृषि से जुड़ा हुआ व्यवसाय वह ज्यादा उसमें कंट्रीब्यूट करता है, ज्यादा पैसे कंट्रीब्यूट करता है, विषय वो नहीं है। परंतु कृषि के ऊपर निर्भरता भारत के लगभग सत्तावन से साठ प्रतिशत लोगों की है। सौभाग्य से हमारा रबी की फसल का कटाई का सीजन अभी पूरा हुआ है और एक रिकॉर्ड उत्पादन उसमें आज सामने आ रहा है।
जी।
तो ये हम समझें कि सत्तावन से साठ प्रतिशत जनसंख्या का जो अर्थव्यवस्था है, जो कृषि की अर्थव्यवस्था है, उस पर कोरोना का नकारात्मक प्रभाव अभी नहीं है और उसने अपनी कंट्रीब्यूशन पूरी अपनी देश की अर्थव्यवस्था में दे दी है। आज सर्विस सेक्टर जीरो के करीब खड़ा है, आज मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर आज बहुत बड़े गिरावट के दौर में है, लेकिन एग्रीकल्चर सेक्टर और अलाइड सर्विसेज सेक्टर अपने रूटीन के वह ग्रोथ रेट के ऊपर खड़ा है, जिसके ऊपर साठ प्रतिशत के करीब भारत की जनसंख्या निर्भर है। इसीलिए तो ये एक बहुत बड़ा बचाव भारत का एक दृष्टि से हुआ है, परंतु इसमें आवश्यक ये है कि किसान को, मजदूर को उसकी फसल का जो भी उत्पादन मंडियों में आ गया है वह जल्द से जल्द किसान मजदूर को उसका भुगतान हो जाए।
जी। जी।
तो जब किसान मजदूर हमारे अर्थव्यवस्था के पिरामिड के बेस पर बैठा है और जब वो कंज्यूमर के तौर पर उसकी जेब में पैसा होगा तो उसका सीधा सीधा जो परिवार के खर्च करने के लिए जो व्यय व्यय करेगा, वो चाहे वो स्थानीय आड़ती हो, छोटा दुकानदार हो, वह हर प्रकार की इकोनॉमिक एक्टिविटीज की वहां से शुरुआत होगी। तो इसीलिए मेरा ये जो शासन में जिम्मेदार लोगों से सुझाव है कि किसान की और मजदूर के उत्पादन का तुरंत भुगतान कर देने से अर्थव्यवस्था में सुधार आएगा और सत्तावन से साठ प्रतिशत पॉपुलेशन के ऊपर कोई संकट नहीं आएगा और बाकी मैन्युफैक्चरिंग और सर्विसेज सेक्टर पर जो अनेक प्रकार के प्रयास हो रहे हैं, धीरे धीरे इकोनॉमिक एक्टिविटीज खुलेंगी तो उनका भी समाधान वह संभव हो सकेगा।
जी। एक चीज मैं आपसे समझना चाहता हूं और दर्शक भी समझना चाहते हैं सर, कि इकोनॉमिकली एक्सपर्ट लोगों से जब बात होती है तो ये कहते हैं कि जब lockdown खत्म होगा और अर्थव्यवस्था को मजबूत करने की बात सामने आएगी तो बोझ आम लोगों की जेब पर ही पड़ेगा। जैसे अभी हम लोग कोरोना सेस देख रहे हैं, पेट्रोल और डीजल पर वैट देख रहे हैं, इसकी, इस पर कितनी सच्चाई है और आपका ओपिनियन क्या है?
साकेत जी, हमको एक बड़ी साधारण सी बात को समझ लेना चाहिए कि समाज और सरकार का आपस में संबंध क्या है।
जी। जी।
सरकार कोई मंगल ग्रह से नहीं आई है।
जी।
समाज में से ही कुछ लोगों को समाज के लोगों ने चुन करके, कुछ लोगों को इलेक्ट करके, कुछ लोगों को सेलेक्ट करके, कुछ लोगों को पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव में, कुछ लोगों को ब्यूरोक्रेटिक जिसको हम कहते हैं मशीनरी की उस एग्जीक्यूटिव का हिस्सा बनाया है। वो समाज के ही अंग हैं और जितना समाज की शक्ति होगी, जितनी समाज की जो हमारी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट होगा, उत्पादन होगा, उसमें से जो कुछ हिस्सा खजाने में जाएगा, उसी में से सरकार चलेगी, उसी में से सरकार समाज के लिए उसको व्यय करने का काम करेगी। तो ये कोई बाहर से पैसा नहीं आता है, कोई सरकार के पास अलग से पैसा नहीं होता है। ये तो जितना समाज उत्पादन करके सरकार को उपलब्ध कराता है, सरकार उसी में से समाज के भले के लिए उसको लगा सकती है। तो इस एक संबंध को हमको समझना चाहिए कि सरकार में बैठे हुए लोग वह समाज के सेवक हैं, समाज के, पूरा भारत का समाज उसका मालिक है, इस देश का मालिक है। और शासन प्रशासन में बैठे हुए लोग, सरकार में बैठे हुए लोगों का काम यही है कि वो एक अच्छे बेहतर संयोजन के साथ में, नियोजन के साथ में पूरी व्यवस्था को चलाने का काम करें। स्वाभाविक है कि जब समाज में अर्थव्यवस्था की गतिविधियां सक्रिय होंगी, बेहतर होंगी, गतिमान होंगी, गतिशील होंगी, तो उसमें से सरकार के खजाने में राजस्व की पूर्ति होगी। और अगर सरकार के खजाने में राजस्व नहीं आ रहा क्योंकि इकोनॉमिक एक्टिविटीज नहीं हो रही हैं, खरीद बेच नहीं हो रही है, जीएसटी नहीं आ रहा है, वैट नहीं आ रहा है, या आज इनकम टैक्स को भी पोस्टपोन करना पड़ रहा है क्योंकि आम बिजनेसमैन भी अपने अपने बिजनेसेस में वह अपने एम्प्लॉयज को सैलरी देने का अधिक से अधिक अपने कैश फ्लो में से कोशिश कर रहा है, हर कोई इस आर्थिक संकट से जूझ रहा है। तो ऐसे में सरकार जो भी निर्णय लेगी, रिजर्व बैंक क्या कर सकता है? रिजर्व बैंक मॉनेटरी पॉलिसी के तहत वह कुछ रिलीफ दे सकता है। रिजर्व बैंक कुछ एक्स्ट्रा पैसा प्रिंट करके वो बैंकों के माध्यम से अर्थव्यवस्था में डाल सकता है, परंतु रिजर्व बैंक का काम लेंडिंग है।
जी।
रिजर्व बैंक केवल एक प्रकार से लोन दे सकता है, उसको स्पेंडिंग करने का काम वह सरकार का योजना बनाने का है। जब सरकार स्पेंडिंग करेगी, सरकार उसको स्पेंड कर सकती है, सब्सिडीज में कर सकती है, सरकार उसको किसी प्रकार के लोन के ब्याज की माफी के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकती है। सरकार सीधे सीधे उस लोन के रूप में वह छोटे बिजनेसेस को उपलब्ध करा सकती है। लेकिन अंततोगत्वा चाहे वो केंद्र सरकार हो, चाहे राज्य सरकार हो, चाहे बैंक हो, उनको रिजर्व बैंक को वह पैसा ब्याज समेत किसी स्टेज पर लौटाना होगा, क्योंकि रिजर्व बैंक स्वतंत्र है।
तो लेकिन सौभाग्य से आज का संकट पूरी दुनिया के सामने है। मैं संकट बहुत बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है, लेकिन दूसरा जो एक इसमें विषय है वो ये कि पूरी दुनिया झेल रही है।
जी। जी।
जब पूरी दुनिया झेल रही है तो इसका जो भी दुष्परिणाम होंगे, जो भी इसका दुष्प्रभाव होगा, आने वाले आठ दस सालों में उसको बराबर किया जा सकता है।
जी।
आईएमएफ ने भी कहा है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने एडवाइस किया है कि इस साल संकट के कारण से देश की अर्थव्यवस्थाओं में आपको फिस्कल डेफिसिट की जो मर्यादा है आप उससे पार जा सकते हैं। आप और पैसा जितना चाहिए आप अपना आवश्यकता अनुसार अपने अपने राष्ट्र की परिस्थितियों के अनुसार उस पैसे को उपलब्ध करवा सकते हैं। उसका इंपैक्ट जो है वो उसका नेगेटिव इतना नहीं होगा। अगर अमेरिका टोटल जीडीपी का वह 15 परसेंट तक फिस्कल डेफिसिट पर जा सकता है, 200 परसेंट जीडीपी का अमेरिका लोन ले सकता है, तो भारत तो अपने फिस्कल डेफिसिट के 5 परसेंट पर ही खड़ा है जीडीपी के। भारत तो अभी अपनी जो लोन, जो डेट टू जीडीपी जिसको कहते हैं, जीडीपी की तुलना में लोन जो अमेरिका का 200 परसेंट है, हम तो 50 परसेंट से भी नीचे हैं। तो अभी सरकार और रिजर्व बैंक के पास ऑप्शंस हैं और मैं ये मानता हूं कि आज तुरंत तो सर्वाइवल के विषय है, लेकिन समय के साथ जब पूरा का पूरा एक डैमेज कितना हुआ है, इकोनॉमी को कितने स्टिमुलस पैकेज की आवश्यकता है, जब उसका असेसमेंट हो जाएगा, वो जब सही समय, जब आकलन सही हो जाएगा, तो जब पूरा का पूरा नुकसान का एक डेफिनेटिव असेसमेंट हो जाएगा, उसके बाद जब कोई जब फाइनल पैकेज निकल करके आता है वह ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसका परिणाम कोई दो तीन महीने छह महीने नहीं, इसका दुष्परिणाम थोड़ा लंबा चल सकता है।
जी। जी। बिल्कुल।
और सरकार, हमारा सौभाग्य है ऐसे समय में कल्पना करके देखें कि अगर नरेंद्र मोदी जी से अतिरिक्त अगर आज कोई देश का नेतृत्व होता तो देश किस हालात में होता।
जी।
हमारा सौभाग्य है कि जब यह महामारी का संकट जब पूरी मानवता पर आया, हमें ऐसा एक महान नेतृत्व मिला है जो देश के गरीब के दर्द को भी जानते हैं, जो अर्थव्यवस्था के मूल सिद्धांतों को समझते हैं, जो पूरे विश्व में एक नेतृत्व के तौर पर आज जिनको स्वीकार किया गया है, पूरे विश्व में भारत को यशस्वी गौरवान्वित कर रहे हैं। तो ऐसे में मुझे लगता है कि भारत बहुत सुरक्षित हाथों में है।
captain abhimanyu जी, एक चीज़ और मैं आपसे समझना चाहूँगा कि ये तो एक फेज़ है जहाँ पर हम lockdown को पूरी तरीके से देख रहे हैं और धीरे धीरे अब उसमें कटौती भी देख रहे हैं, लेकिन जब lockdown खत्म हो जाएगा और पूरी तरीके से आकलन भी हो जाएगा, प्राइवेट सेक्टर्स की तरफ मैं थोड़ा सा आपका ध्यान लेके जाना चाहता हूँ। उन कंपनी के जरिए रोजगार के बहुत सारे अवसर मुहैया होते हैं, बहुत सारे लोगों को रोजगार मिलता है, लेकिन उसकी भी कमर टूटी है। आपको लगता है कि केंद्र और राज्य दोनों सरकारों को इन प्राइवेट कंपनीज को भी सपोर्ट करना पड़ेगा?
करना ही पड़ेगा और करना ही चाहिए।
जी।
और आज के दिन देखिए, हम सब इस बात को समझते हैं कि कोई भी छोटे से छोटा दुकानदार हो या कोई छोटा से छोटा एंटरप्राइज, कोई बिजनेस हो, कोई भी बड़े से बड़ा इंडस्ट्री हो, वो अपने एम्प्लॉयज की एक महीने की सैलरी कोई कैश में, बैंक में बैलेंस नहीं रख सकता है। वो और 31 मार्च से पहले पूरे देश में लिक्विडिटी क्राइसिस सर्वविदित था, उसके ऊपर कोरोना का संकट आ गया। तो स्वाभाविक है कि वो बहुत बड़ा योगदान कर रहे हैं सारे बिजनेसेस, वो अपने एम्प्लॉयज को अपनी सैलरी वो जितनी दे सकते हैं वो दे करके एक कंटिन्यूटी को सस्टेन करने का, सर्वाइवल का काम कर रहे हैं। ये अर्थव्यवस्था में बहुत बड़ा सहयोग है। और मैं कहता हूं कि जो हमारे जो बिजनेसेस के अंदर जो, जो आम नागरिक हैं वो भी अपने अपने एंटरप्राइज की आज की इस व्यवस्था को, मजबूरी को समझ रहे हैं, सब सहयोग कर रहे हैं, सब उसमें अपनी डेफर्ड पेमेंट हो, फरलो हो, अलग-अलग प्रकार की आज स्कीम चल रही है, वो सब में सहयोग कर रहे हैं, क्योंकि सब इस संकट की गंभीरता को जानते हैं कि अब संघर्ष सर्वाइवल का है। ऐसे में जब तक वो बिजनेसेस हैं, जब तक वो उसको सपोर्ट कर पा रहे हैं, तो भारत सरकार ने नई योजना दी है कि एमएसएमईज को बैंक के माध्यम से सैलरी देने के लिए एडिशनल आठ सवा आठ प्रतिशत के ब्याज दर के ऊपर लोन भी उपलब्ध कराने का दरवाजे खोले हैं, जिसको लेकर के बहुत एंटरप्राइजेस ने बैंक्स के अप्रोच करना शुरू कर दिया है। मैं समझता हूं कि इसमें और ज्यादा गति देने की आवश्यकता है। वहीं सरकार को भी जो ऐसे राशि हैं, ऐसे पैसे हैं जो केंद्र सरकार हो, राज्य सरकार हो, जिसको उन्होंने बिजनेस से कोई सर्विसेज ली है, कोई प्रोडक्ट लिया है, कोई गुड लिया है, कोई ठेका पे काम करवाया है और सरकार ने उसकी देनदारी, उसकी पेमेंट करनी है, तो सरकार वो पेमेंट ना तो वो लोन है, ना वो सब्सिडी है, वो बिजनेस का एक बोनाफाइड राइट है।
जी। जी। जी।
वह सब राज्य सरकार, केंद्र सरकारें उस पैसे को जितना जल्दी रिलीज करती हैं तो वो पैसा तुरंत इकोनॉमिक एक्टिविटी में वह इस्तेमाल होगा, वह एम्प्लॉयज की सैलरीज में जाएगा, वह अपनी जो उनके सप्लायर्स की पेमेंट में जाएगा, वह सप्लायर्स के जो एम्प्लॉयज हैं उनकी सैलरी में जाएगा।
जी।
तो सरकार के स्तर पर अगर कोई भी इस इकोनॉमिक फ्लो में अगर कहीं भी चोकिंग है, कहीं भी एक कोई क्लॉट आया हुआ है, उसको सरकार को तुरंत प्रभाव से निर्देश जारी करके और वो पेमेंट रिलीज कर देनी चाहिए, क्योंकि वो ना लोन है, ना सब्सिडी है, ना कोई उधार है, उनके द्वारा दी गई सेवा या सामान या काम का वो है एक पेमेंट है जो उनका अधिकार बनता है।
जी।
इसीलिए इसमें सरकार अगर इस प्रकार के स्टेप लेती है और इस सब के बाद भी इस सब के बाद भी अगर बिजनेसेस की रिक्वायरमेंट है कि बिजनेसेस को हैंड होल्डिंग की जरूरत है, सपोर्ट की जरूरत है, मुझे पूरा विश्वास है हमारे प्रधानमंत्री जी, हमारे वित्त मंत्री जी, हमारा वित्त विभाग सब इस बात को लेकर के सजग है, सावधान है, सक्रिय हैं और लगातार इसमें प्रयास कर रहे हैं। और मुझे पूरा विश्वास है कि वो समय पर वह आवश्यक जो भी कार्रवाई है, वह जो मदद है, जो सहायता है, निश्चित तौर पर उपलब्ध कराएंगे।
जी।
संकट में किसी को अकेला नहीं छोड़ा जाएगा।
एक आखिरी से सवाल captain abhimanyu जी, हमने लगातार सरकार की बात कर ली, अर्थव्यवस्था की बात कर ली, आम लोगों की बात कर लेते हैं, आम लोगों को क्या सजेस्ट करेंगे?
मेरे पीछे बारिश शुरू हो गई है।
जी, आम लोगों को क्या सजेस्ट करेंगे सर? बस आखिरी से सवाल।
देखिए, मेरा इतना ही है कि यह संकट का समय है। संकट में अपने जीवन के दिनचर्या के नए जो हमने अनुभव किए हैं, कोरोना को हम किसी भी सूरत में, कोरोना से भारत नहीं हारेगा, कोरोना को जीतने नहीं देंगे, हम जीतेंगे और कोरोना को हरा करके दम लेंगे, लेकिन सब आपस में सहयोग करेंगे, फिजिकल डिस्टेंसिंग, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करेंगे, सैनिटाइजेशन का पालन करेंगे, मर्यादा में रह करके चलेंगे, धैर्य रख करके चलेंगे, एक दूसरे का साथ देंगे, एक दूसरे पर भरोसा रखेंगे, अपनी व्यवस्था पर विश्वास रखेंगे, अपने नेतृत्व पर विश्वास रखेंगे, तो इस संकट से हम निश्चित तौर पर उभरे
जी। जी।
और मजबूत होकर विश्व में एक आने वाले समय में इस संकट के बाद, ये मैं कोई ज्योतिषी नहीं हूं, लेकिन जितना भी मैं समझ सकता हूं, भारत इस महामारी के बाद एक महाशक्ति बनकर के उभरने वाला है।
जी। बहुत बहुत शुक्रिया captain abhimanyu जी, हमसे बातचीत करने के लिए, वक्त निकालने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
तो हरियाणा के पूर्व वित्त मंत्री captain abhimanyu को सुना आपने और तमाम अहम बातें उनकी तरफ से की गई और जिसका सार ये है कि देश इस वक्त मजबूत हाथों में है और जिसकी वजह से इस कोरोना संकट में काफी हद तक भारत उबर चुका है। एक छोटे।